बेस्ट डायरेक्टर का National Award मिला है निर्देशक sanjay puran singh chauhan को, जो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। पहली प्रतिक्रिया आपकी जानना चाहूंगा। आपको National Award से नवाजा गया है फिल्म Bahattar hoor के लिए, आ, क्या कुछ कहना चाहेंगे इस वक्त आप?
रवि जी, जाहिर है जब राष्ट्रीय पुरस्कार आपको मिलता है तो बेहद खुशी होती है। मैं भी ओवरवेल्म्ड हूँ और शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकता अपनी खुशी को। ये लगातार मेरा दूसरा National Award है। पहले मुझे डायरेक्शन के लिए मिला था बेस्ट डेब्यूटेंट का, और इस बार सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का, तो बहुत खुश हूँ जब आपके काम को सराहा जाता है और आपकी मेहनत को इस तरह से नवाजा जाता है तो बेहद खुशी होती है, तो बहुत खुश हूँ।
फिल्म का विषय जो है काफ़ी अहमियत रखता है आज के दौर में। इसमें दिखाया गया है कि एक खास धर्म के लोगों को ये बताया जाता है कि अगर आप आतंकवाद का हिस्सा बने और उसे प्रोपोगेट करें तो आपको बहत्तर हूरें मिलेंगी, मरने के बाद जन्नत नसीब होगा। इस तरह के विषय को आपने Dark Comedy की तरह के थ्रू आपने दर्शाने की कोशिश की है और उस फिल्म के लिए आपको National Award मिला है। तो कितना अहम रखता है ये विषय आज की तारीख में जो आपने उठाया है?
देखिए, ये इसको किसी धर्म के तरह से जोड़ के देखना जो है वो इस सब्जेक्ट के साथ में ठीक नहीं होगा। ये सिर्फ आतंकवाद के बारे में बात करता है। आतंकवाद का तो जैसे कहते हैं कि कोई धर्म नहीं होता, कोई मजहब नहीं होता, ये मिसगाइडेड लोगों की कहानी है और इसमें किसी रिलीजन का या उससे कोई सरोकार जो है उसके बारे में बात नहीं की गई है। तो ये पूरी तरीके से एक उस त्रासदी को पेश करने की कोशिश है कि कई बार अज्ञानता में, बहकावे में आके जो मिसगाइडेड यूथ हैं वो किस तरीके से एक रास्ता अपना लेते हैं जो आखिर में उन्हें कहीं लेके नहीं जाता। देखिए, ये कोशिश है लोगों को ये समझाने का कि एक्चुअली किसी का जान लेना, किसी, किसी भी वजह से किसी की जान लेना जो है वो गलत है, और उसी को एक फिल्म के अंदाज में कहने की कोशिश जो है वो की गई है।
जब आपको इस बारे में पता चला कि आज राष्ट्रीय पुरस्कार की घोषणा हुई है और आपको आपके नाम पर एक पुरस्कार जाहिर किया गया है, तो क्या आपको यकीन आया? मतलब बहुत बड़ा सम्मान है वैसे, हालांकि आपको बेस्ट डेब्यूटेंट का अवार्ड मिल चुका है, लेकिन फिर भी।
देखिए, मुझे मालूम नहीं था, प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुझे किसी ने बताया था कि लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो चल रही है, अवार्ड की घोषणाएं की जा रही हैं, तो मैंने टीवी ऑन नहीं किया था because आप ऑब्वियसली नर्वस होते हैं, तो मैं भी था। मुझे बाद में किसी का फ़ोन आया और उसने मुझे बताया, तो मुझे एक्चुअली किसी दोस्त के फ़ोन से पता चला। अ, कहीं पर क्या होता है कि you know आप बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगा लेते हैं और कई बार चीज़ें पूरी नहीं होती, तो मैं इस तरह के बड़े उतार चढ़ाव से गुजरा हूँ। बट फाइनली जब उसने मुझे ये बताया तो थोड़ी देर के लिए तो यकीन नहीं हुआ, फिर आप सब लोगों के फ़ोन आने लगे तो पता लगा कि वाकई ये न्यूज़ तो सच है। <laughs>
अच्छा, अच्छा। अ, कितनी अहमियत रखता है आपके लिए इस तरह का जब सम्मान मिलता है?
आपके काम को सराहा जाता है और राष्ट्रीय स्तर पर सराहा जाता है, क्योंकि बहुत सारी बहुत सारे राज्य हैं, बहुत सारी क्षेत्रीय भाषाओं की फ़िल्में एक दूसरे से कम्पीट कर रही होती हैं, तो कितना महत्व रखता है आपको आपके लिए इस तरह का पुरस्कार?
देखिए, राष्ट्रीय पुरस्कार की जो अहमियत है वो हमारे देश में सबसे ज़्यादा है। बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो सिनेमा है हिंदुस्तान का, उसको जो है इन अवार्ड से नवाजा जाता है। अ, मैं जो विनर्स की लिस्ट देख रहा था, बहुत शानदार फिल्म्स को और फिल्म मेकर्स को जो है वो अवार्ड्स दिए गए हैं। कंपटीशन बहुत टफ था। रीजनल लैंग्वेजेस के अंदर जिस तरीके का सिनेमा बन रहा है, लगता ऐसे है कि हिंदी सिनेमा तो अभी बहुत पीछे छूट गया है। कमर्शियल के अंदर, आर्ट हाउस सिनेमा में हर तरीके से मेन स्ट्रीम सिनेमा जो रीजनल स्तर पर जो काम हो रहा है वो बेहद कमाल का काम जो लोग कर रहे हैं। और इवन जो फिल्म्स, रीजनल फिल्म्स को अवार्ड मिला है या बाकी फिल्म मेकर्स को जो अवार्ड मिला है, सभी लोग बहुत शानदार काम कर रहे हैं और बहुत एक्लेम्ड फिल्म मेकर्स हैं। तो इतने बड़े लोगों के नाम के बीच में अगर आपका नाम एक बार फिर से जुड़ जाता है तो खुशी तो बेहद होती है। और स्पेशली जब आप बहुत मेहनत करते हैं अपने काम को, मगर आपको ये उम्मीद नहीं होती है, चाहते सभी हैं, लेकिन आपको नहीं पता होता कि ये उस वक्त क्या है, कितनी फिल्म आपकी जो है वो उन सारी फिल्मों के सामने टिक पाएगी। तो I am very happy कि ये इस अवार्ड से नवाजा गया।
बस आखिरी सवाल, कभी फिल्म बनाते वक्त आपके जहन में ये बात आती है कि आती है क्या कि यार ये फिल्म मैं बना रहा हूँ उसके लिए मुझे अवार्ड मिले? पहले से ये मन में कभी चलता है, आपके मन में जहन में होता है कि इस फिल्म के लिए अवार्ड मिलना चाहिए, मैं बहुत अच्छी फिल्म बनाने जा रहा हूँ? हालाँकि ये अप्रोच गलत है फिल्म मेकिंग के, के प्रति, लेकिन फिर भी कुछ लोग सोचते हैं कि मैं जो काम कर रहा हूँ उस, उसके लिए पुरस्कार मिले।
देखिए, हर आदमी अपने जीवन में ये सोचता है कि उसके काम को अवार्ड्स के ज़रिए नवाजा जाए, लेकिन आ, मैं आपको एक बात बताता हूँ। होता यह है कि जब बेस्ट फिल्म और बेस्ट डायरेक्टर जो है, ये दोनों कैटेगरीज ऐसी हैं, ये बहुत वेग सी चीज़ है। किस आधार के ऊपर आप किसी के काम को दूसरे के काम से अलग करेंगे? राइटिंग के अंदर आप कर सकते हैं, कॉस्ट्यूम में आपको स्टैंड आउट हो सकता है, सिनेमाटोग्राफी, एडिटिंग, साउंड डिज़ाइन, लेकिन डायरेक्शन और बेस्ट फिल्म ये बहुत टफ कैटेगरीज होती हैं, क्योंकि आप किस तरह से डिफाइन करेंगे किसी वर्क को, किस तरीके से वो आपकी जो फिल्म है वो जूरी को प्रभावित करती है। तो बहुत सारे इसके अंदर फैक्टर होते हैं। ये सोच मतलब हर आदमी चाहता है कि मैं, और उसको यही लगता है कि मैं दुनिया की बेहतरीन फिल्म बना रहा हूँ, मगर समवेयर आपको मालूम होता है कि लोग और भी बेहतरीन काम कर रहे हैं। तो उम्मीद तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी चाहत सबकी होती है कि कुछ ना कुछ मिले।
चलिए, ABP NEWS से खास बातचीत करेंगे, बहुत बहुत शुक्रिया। हम चाहेंगे कि ऐसी ही तमाम और फिल्में आप बनाएँ और आपके काम को यूँ ही सराहा जाए।
Thank you sir, thank you so much.
Cameraman Ravi Panchal के साथ रवि जैन, ABP NEWS, मुंबई।
ABP NEWS आपको रखे आगे।